सिंदूर में ये एक चीज रखना बेहद शुब है, साथ ही मैं आपको बताऊंगी कि पीरियट्स में सिंदूर लगाना चाहिए या नहीं, सिंदूर गिरने से आपको क्या संकेत मिलता है और एक ऐसी गलती जो महिलाएं हमेशा मांग में सिंदूर लगाते समय करती है, लेकिन इस गलती को आप नजर अंदाज ना करें क्योंकि ये आपके परिवार पर कष्ट ला सकती है, खास कर आपके पती की मृत्यू का कारन बन सकती है और आपके पती से बिछडाव याने के दूरी का कारन बनती है तो पूरी चानकारी के लिए इस वीडियो को अंतक जरूर देखिएगा, नमश्कार दोस्तों स्वागत थे आप सभी का एक बर फिर से दोस्तों सची श्रद्धा से कमंस में जरूर लिखे हर हर महादेव, दोस्तों हिंदू धर्म में सुहागन महिलाओं के जीवन में सिंदूर का एक खास महत्व होता है, अक्सर आपने हिंदू धर् सिंदूर को सुहागन महिलाओं के सुहाग का प्रतीक माना जाता है, विवा के समय भी सिंदूर दान की विधी का भी एक खास महत्व है, इसके बाद ही विवा की विधी को पूर्ण माना जाता है, और एक बार विवा हो जाने के बाद सभी सुहागन महिलाओं को सिंदूर ल बनाई गई इन परंपराओं के केवल धार्मिक महत्व ही नहीं है बलकि इसके संदर्ब में कई वैज्ञानिक महत्व भी बताए गए हैं। बंदत समस्याओं का सामना करना पड़ता है तो आईए जानते हैं संदूर लगाने के वो कौन से नियम है जिनका पालन हर महिला को जरूर करना चाहिए। लेकिन शादी शुदा महिलाओं को किसी दूसरी महिला के संदूर को अपने मांग में भरने से बचना चाहिए। किसी दूसरी महिला के संदूर को मांग में भरना बहुत ही अशुब होता है। ऐसा करने वाली महिलाओं के पती को धनसंबंदित समस्याओं का सामना करना पड़ता है। दोस्तो नमबर तीन सुहागन महिलाओं को उपहार में मिले संदूर का उपयोग करने से बचना चाहिए क्योंकि शास्तरों में उपहार मिले संदूर का उपयोग करना शुब माना नहीं गया। दोस्तो नमबर चार इसके साथ ही कभी भी महिला को बगयार नहाए मांग में संदूर नहीं लगाना चाहिए। दोस्तो नमबर पांच घर में अगर किसी भी तरह का सूतक है या आपको पीरियड जा रही है तो आप संदूर ना लगाएं क्योंकि ये संदूर का अपमान होता है। दोस्तो नमबर चे संदूर का गिरना बहुत ही बड़ा अप्शेगुन माना जाता है। इसलिए इसे हमेशा ही बच्चों की पहुत से दूर रखें। अगर आप इसे ऐसी जगह पर रखेंगे तो बच्चे इसे हाथ लगाएंगे और ये गिर सकता है और ये अच्छा नहीं माना जाता तो ये गलती आपको नहीं करनी चाहिए। क्योंकि सिंदूर गिरने पर आपके पती को कश्ट का सामना करना पड़ता है ऐसे घर पर माता पार्वती भी नाराज हो जाती है तो अगर कभी सिंदूर गिर जाए तो आपको हमेशा माता पार्वती से शमा मांग लेनी चाहिए। अगर गलती से कभी आपसे सिंदूर नीचे गिर जाता है तो उसे कठा करके किसी नाली या सिंक में ना पैकें क्योंकि ऐसे में सिंदूर का अपमान होता है सिंदूर को इकठा करके माते से लगा कर किसी पेड के नीचे रग दे और ऐसे में माता पार्वती से आप जरूर शमा मांग ले इससे सिंदूर गिरने का अपशगुन काफी हद तक तल जाता है दोस्तो नमबर दस अगर आप से सूखा सिंदूर सही तरीके से नहीं लगता है तो आप अपनी उंगली या माचिस की तीली को थोड़ा सा गीला करके सिंदूर में टच करके माथे पर लगा ले इससे सिंदूर ना ही फैलेगा ना ही आपके चहरे पर गिरेगा दोस्तो नमबर 11 शास्तरों के नुसार जो भी स्तरी अपनी मांग के सिंदूर को अपने बालों के पीछे छिपा लेती है तो उसके पती को समाज में मान सम्मान नहीं मिल पाता जिस उचाई को वो छूना चाहती है वहां तक वो प क्योंकि माथे पर सिंदूर लगाने से स्त्री की शक्तियां जागरित रहती है। विषेश कारिया या विषेश पूझा आपके घर हो तो उस समय पर थोड़ा थोड़ा वह सिंदूर आप लगाई जाती है। अशुब माना गया है। आप उन करमचारी को जानते नहीं है। उनका आचार व्यवहार आपको नहीं पता है। फिर भी अगर आप उनसे संदूर लगवाते हैं तो ये सही नहीं है। हमेशा संदूर आप खुद ही लगाईए या फिर अपने पती के हाथ से आपको संदूर लगाना चाहिए। दोस्तों अगर आपको सपने में संदूर दिखाई दे ये भी बहुत ही जादा शुब माना जाता है। सपने में मांग में संदूर का दिखाई देना ऐसा माना जाता है कि इससे आपको आपके माईके से बहुत ही बड़ी खुश खबरी मिलने वाली है और अगर कोई अशुब आपके साथ होने वाला है तो वो भी टल जाता है। अगर क्वारी स्त्री को सपने में खुद को संदूर लगाना दिखाई थे तो इसका मतलब है कि उसकी शादी उसके मन चाहे पसंद के वर के साथ होने वाली है। दोस्तों अगर घर में आपके पती से बन नहीं रही या घर में लड़ाई कलेश इत्यादी का माहूल रहता है तो इस दोश को दूर करने के लिए आप सरसों के तेल में थोड़ा सा संदूर मिलाकर अपने घर के मुख्या दरवाजे पर स्वास्तिक या ओम का प्रतीक और कलेश इत्यादी का माहूल दूर हो जाता है अगर आप ऑफिस में काम करने वाली महिला है या किसी कारण से आप रोज माथे पर मांग में संदूर नहीं लगा सकती है तो कम से कम जो आपके त्योहार होते हैं आपकी साल गिरा होती है या आपके घर में कोई पूजा कर सकती है तो उसका फल आपको कई गुना मिलता है अगर आप कामाख्या मंदर कभी जाएं तो वहां का संदूर आप जरूर लेकर आईए कामाख्या माता के मंदर का संदूर बहुत ही चमतकारी माना गया है और इसे अगर कोई सुहागन महिला प्रती एक दिन अपने माथे पर लगाएं तो उसके घर परिवार में सदैव खुशिया बनी रहती है और ऐसी सुहागन महिला सदैव सोभागया वती रहती है तथा पती पतनी के बीच का रिलेशन सदैव सदैव के लिए बना रहता है तो दोस्ता आपको वीडियो कैसा लगा हमें कमंस में जरूर थीडियर बताँ